हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आई होप आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। तो अब यहाँ से अपने पास में लास्ट दस दिन बचते हैं IBPS PO के लिए। तो मैं आपको बस ये स्ट्रेटेजी मैंने लिखी हुई है, मैं बस आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो जो चीज़ आपको ऐड ऑन करनी चाहिए, क्योंकि सब पढ़ ही रहे हैं अपना, ऐड ऑन करनी चाहिए वो वो ऐड ऑन कर लेना, ठीक है। और एटलीस्ट इतना तो आप काम करके ही जाना। तो देखो मैंने अब लिख रखा है यहाँ पे टिल ट्वेंटी फोर्थ नवंबर, तो अब भी अपने पास में एक तरह से नौ दिन बचे हुए हैं। क्यों? क्योंकि 25 को कोई कहते हैं ना ट्रेवलिंग वाला हो जाएगा, या फिर 25 26 को तो जो आपको 25 को तो जैसे कहते हैं ना करंट अफेयर पे ही गया पूरा दिन। अब मैथ में देखो नाइन इंटू थ्री लिखा हुआ है, तो ट्वेंटी सेवन डी आई आपको करनी है मिनिमम। और कोई आप पूछेंगे मोक कहाँ से देना है, कोई भी मोक दो जो आपको अच्छा लगता हो। जरूरी नहीं होता ना कि यार मेरे को ये मोक अच्छा लगता है, तो आप जिस मोक से आप दे रहे हो वहां से दो। अब बात आती है रीजनिंग में। रीजनिंग में भी सेम यही है, ठीक है, twenty seven puzzle plus critical reasoning. अब जैसे देखो उस मोक में तीन क्रिटिकल रीजनिंग है या चार है, तो जितनी भी है वो आपको अच्छे से समझनी है। प्लस मशीन इनपुट आउटपुट, ये हर मोक में मिलेगा, नहीं भी मिलेगा तो आपको कोई ना कोई मोक दूसरा मोक दे लो, सबमिट कर लो, उसमें आपको ढूंढ के ये करना ही करना है। इससे आपको पैटर्न पता होना चाहिए, क्योंकि ये आपके फोकट के नंबर होंगे यदि आता है तो। हर बार आता है, इस बार भी आ जाए तो पांच नंबर तो आपको रीजनिंग में फिर कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। अब आता है करंट अफेयर। करंट अफेयर देखो लास्ट फाइव मंथ का करना ही करना है, ठीक है। सबका अपना अपना डिपेंड करता है कि भाई हमें करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो, बट मैं मैं ये बोलूंगा कि पांच मंथ का करके जाना जैसा करंट अफेयर आ रहा है। अब जैसे देखो नौ दिन बचे तो मैं मैंने जो लिखा है दो दिन में एक मंथ का करंट अफेयर होना ही चाहिए, चाहे कैसे। अब उसके बाद में देखो करंट अफेयर करना एक अलग बात होती है, क्विज देना एक अलग बात होती है। क्विज देने के लिए आप अड्डा की ऐप से यूज कर सकते हो, नहीं तो गाइडली का वो 99 वाला है तो उसके अंदर क्या है पचास पचास क्वेश्चन के सेट है डायरेक्ट उस मंथ के, तो वो 99 वाला जी एम ट्वेल्व कोड लगाओगे तो आपको 87 का पड़ जाएगा, तो आप वो भी दे सकते हो, ठीक है। अब आती इंग्लिश की। इंग्लिश में देखो आपको एक चीज करना है सीधा सीधा कि आपको जो टाइम के साथ में मोक देना है, इसको मैंने लिखा हुआ ना टाइम के साथ में मोक, या तो आप सेक्शनल मोक दे लो या जो वो मोक आप कर रहे हो कंप्लीट कर रहे हो mains वाला, ठीक है, जैसे ये mains वाला आप पूरा करोगे तो उसके अंदर से आप इंग्लिश को सिर्फ टाइमिंग के साथ दे लो, ठीक है। इंग्लिश को जरूरी है टाइमिंग के साथ में, क्योंकि उससे आपको आइडिया हो जाएगा। अब बात आती है कि डिस्क्रिप्टिव राइटिंग में फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर को आपका पैटर्न पता होना चाहिए कि कैसे लिखना है। अंदर तो देखो सब कुछ अपने जैसे लिखेंगे, जो भी आएगा वो एकदम नॉर्मल लिखना ही है, बट आपको एक पैटर्न पता होना चाहिए कि लेफ्ट साइड में क्या लिखते हैं और क्या रिस्पेक्टेड लिखते हैं, कि मैम के लिए क्या यूज करते हैं, सर के लिए क्या यूज करते हैं, तो वो सारी चीजें आप देख लेना अच्छे से। अब ऐसे राइटिंग, इसके मैंने Telegram group अपना है वो मैं आपको नीचे लिंक दे दूंगा, वहां पे मैंने दस बारह टॉपिक शेयर किए थे, ठीक है, तो आप वो वाले टॉपिक भी कर सकते हो। एक वीडियो बनाया था मैंने इससे पहले डिस्क्रिप्टिव का स्टार्ट स्टार्ट में दस बारह, उसमें भी हाँ दस एक टॉपिक थे, तो वो वाला मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, सॉरी कमेंट सेक्शन में दे दूंगा मैं, तो आप वहां से वो डायरेक्ट वो वाला देख लेना, ठीक है। अब बात आती है कि यहाँ पे कितने मोक देने चाहिए, तो मैं एक ही बात बोलूंगा, डेली का एक मोक है, इसी को ही अच्छे से सॉल्व कर लेना जितना कर सकते हो। ये पूरा जो मोक है, अब आपको ऐसे मान लो यदि आप 12 घंटे पढ़ते हो तो 12 नहीं में 108 घंटे, ठीक है, 14 घंटे पढ़ते हो तो 14 नहीं में 126 घंटे। तो अब ऐसे मान लो 100 घंटे से भी कम का टाइम है आपके पास में। अब आपको करना है, क्योंकि देखो ये एग्जाम है, इसके बाद में लास्ट एग्जाम, जैसे अभी एसबीआई है बट sbipo इस साल का लास्ट एग्जाम हो जाएगा जो banking का है, ठीक है। तो अब ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जिसका हुआ हुआ है वो अपने आप को पुश कर लो, चाहे चौदह घंटे पढ़ो चाहे पंद्रह घंटे पढ़ो, बस आठ घंटे की नींद जरूर ले लेना, क्योंकि बीमार मत हो जाना, ठीक है। इसके साथ साथ गाइडली ने क्या है, थर्टी डेज का पीडीएफ टारगेट लेके आए हैं एसबीआई mains के लिए गाइडली, ठीक है, जिसके अंदर आपको थ्री थाउजेंड प्लस क्वेश्चन मिलेंगे और एग्जाम लेवल पैटर्न होगा। तो वो नाइन्टी नाइन रुपीज़ में है, वो सोलह तारीख से आज से स्टार्ट हो जाएगा। तो जिस किसी को भी लेना हो तो आप मेरा कोड यूज़ कर लेना जी एम ट्वेल्व, ठीक है, उससे आपको twelve percent extra additional off मिल जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि करंट जो अफेयर है वो आपको यार कैसे याद रखना है, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। आप यार देखो, मैं एक चीज बताता हूँ, रिलेट करके पढ़ा करो। मुंबई से बात आ रही है तो मुंबई की चार पांच न्यूज एक साथ में याद रखा करो कि आपको रिकॉल हो रही है या नहीं हो रही, ठीक है। तो वो यदि रिकॉल हो रही है तो इसका मतलब आप करंट अफेयर सही डायरेक्शन में पढ़ रही हो। यदि आपको मुंबई से रिलेटेड कोई वो चीजें रिकॉल नहीं हो रही तो आपका अभी करंट अफेयर आपको फिर से वापस से पढ़ना होगा, ठीक है। इसके साथ साथ में देखो इंग्लिश वीक है, उसके लिए मैंने हमेशा से एक बुक बता रखी है, फिर बता देता हूँ बुक के लिए। मेरे से बार बार बस एक ही क्वेश्चन आता है, हमारा इंग्लिश वीक हम क्या करें, sbipo के लिए क्या करें, आगे के जो एग्जाम्स आएंगे उसके लिए बता देता हूं मैं। उसके लिए देखो ये वाली बुक आप ले लो, मैं पहले ही बता रहा हूं, एकदम आपका पूरा अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगा। जिसको आइडिया भी नहीं है ना कि बैंक के एग्जाम में आता क्या है, ये टेक्स्ट बुक की बुक है फोर थाउजेंड क्वेश्चन वाली, Smart Question वाली। मैंने इससे पहले दस बार बता चुका हूं, फिर से बता देता हूं इस बुक के बारे में, सब कुछ ही बार बार बताना पड़ता है। अब वो मैं कहता हूँ ना कि मैं वो कहता हूँ वो वीडियो देख लो, तो कहते हैं उसमें नहीं पता लगा, तो मैं यही बता रहा हूँ। ये वाली बुक मेरे पास पड़ी है, इस बुक में जितना सब कुछ है वो मैं भी आपको दिखा देता हूँ। अब देखो इस बुक के अंदर दो सौ आरसी हैं। अब आप इतने आरसी कर लोगे तो आपको सारे लेवल के आरसी हैं, जिसमें level one, level two, level three. आप स्टार्ट कर रहे हो, बिगनर हो तो आप लेवल वन करो, ठीक है, फिर धीरे धीरे लेवल टू पे जाओ। पर मैं कहूंगा कि आप सबके पहले लेवल वन के क्वेश्चन कर लो। जैसे पैराजम्बल है, तीन सौ क्वेश्चन है, इसके अंदर सिक्सटी सिक्स पैराजम्बल है, क्योंकि एक के पांच होते हैं ना। एरर देखो, मैं कहीं से भी कोई कहता है ना मेरे को एरर कहाँ से करनी चाहिए, तो आप बस इस बुक का एरर कर लो, आपके एग्जाम में कोई भी एरर गलत नहीं होगा यदि आप एरर कर लोगे। फ्रेज रिप्लेसमेंट, अब जैसे अभी एसबीआई के अंदर दो दो नंबर तीन तीन नंबर के क्वेश्चन आए हैं अभी रिसेंट में। फिलिंग द ब्लैंक्स ये IBPS PO के अंदर भी आ गया और अब एसबीआई के अंदर भी आ गए हैं, ठीक है, और नाबार्ड के अंदर भी आए थे, नाबार्ड का मैं पेपर दे के आया हूं तो उसका तभी रिजल्ट आना बाकी है।
अब इसके साथ में देखो मैच द फ्लो में ये तो फिक्स टॉपिक हो गया है, ये आना ही आना है, ठीक है। mains में भी आता है, mains में अब जैसे लेवल थर्ड के क्वेश्चन है तो मैं भी इसमें से लगा के जाने मेरे को। देखो मैंने ईसीजीसी पीओ लिख रखा है, तो ईसीजीसी पीओ में इसका बहुत ज़्यादा वेटेज होता है मैच द कॉलम का। वो कैब बेस्ड क्वेश्चन ये तो आप चाहे मॉक से कर लोगे, आरसी कर लोगे, ये वाले तो इसके अंदर से हो जाएंगे। अब सेंटेंस जंबल्स है वो सारे के सारे यहाँ से देखो, तो इस बुक के अंदर सब कुछ मिल जाएगा आपको जो आप banking की प्रिपरेशन कर रहे हो। तो डायरेक्ट अमेजॉन फ्लिपकार्ट जहाँ से भी लेना ले लो, मैं डायरेक्ट लिंक भी दे देता हूँ, आप वहाँ से परचेज कर लेना। यदि बाकी आपका कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना, नहीं तो Telegram group ज्वाइन कर लेना, वो डिस्कशन ग्रुप भी है उसके अंदर, तो वहाँ पे भी आप अपने डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। तो अब दस दिन है, अब दस दिन लग जाओ, दस दिन जितनी जितनी मेहनत करोगे उतना आपका ही फल मिलने वाला है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जय माता दी, बाय बाय।